Hello everyone, welcome back to IGNOU study. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग बीएड के मेरिट लिस्ट के ऊपर बात करेंगे जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लास्ट तक और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा ताकि कोई भी कंफ्यूजन आपको ना रहे, राइट। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं मेरिट लिस्ट, राइट। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे Pune RC के लिए मेरिट लिस्ट आपका अपडेट कर दिया गया है। तो हम लोग एक एक करके इसमें हर एक कैटेगरी वाइज अलग अलग अपडेट किया गया है। तो एक एक करके हर एक कैटेगरी का हम लोग देखेंगे मेरिट लिस्ट, राइट। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे जनरल कैटेगरी के लिए मेरिट लिस्ट। तो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है आपका और यहाँ पर आप देख सकते हैं first merit list of candidates provisional for admission counselling BEd 2021 January session, right. और यहाँ पे आपके जनरल के लिए है तो जनरल के अंदर आपका हाईएस्ट मार्क्स गया है 79, राइट। और 79 से नीचे मार्क्स वाले भी स्टूडेंट इस कंफर्म मेरिट लिस्ट में शामिल है जिनका मार्क्स है 79, 77, 74, 72, 71 भी और नीचे आएंगे तो 70, 70 भी, राइट। तो सबसे लोएस्ट मार्क्स है 70, मीन्स इसका कट ऑफ जनरल के अंदर 70 गया है और 70 से प्लस मार्क्स वाले सभी स्टूडेंट जनरल कैटेगरी के अंदर कंफर्म मेरिट लिस्ट में है, राइट। और यहाँ पे आपको बताया गया है रीमार्क में कि ऑफर लेटर सेंड, राइट। तो आप अपना ईमेल भी जरूर चेक करते रहिएगा। और आपको यहाँ पर नोट में बहुत इंपॉर्टेंट बातें आपको बताई गई है कि अगर आपका टाई अप होता है, ठीक है, means more than one student का मार्क्स सेम आ जाता है तो वो टाई अप वाला कंडीशन हो जाता है। तो ऐसे कंडीशन में टाई अप केस को रिजॉल्व किया जाएगा और जिनका लोएस्ट पोजीशन होगा उनको ऑफर लेटर सेंड किया भी जाएगा या फिर नहीं भी किया जा सकता है, राइट। और टाई अप केस को किस कंडीशन को देखते हुए रिजॉल्व किया जाएगा तो वो पॉइंट आपको यहाँ मेंशन किया गया है, जो कि होगा कि 2 marks of post graduation with 50% marks और 1 mark of graduation with 50% marks. और ये सी डी पॉइंट में भी आपको बताया गया है कि कौन-कौन से कंडीशन को देखते हुए आपके टाई अप केस को रिजॉल्व किया जाएगा, राइट। और यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दिया गया है कि offer letter has been send to selected learner by email, means जो भी स्टूडेंट एलिजिबल होंगे वो सिलेक्ट होंगे, देन उनको ईमेल के थ्रू ऑफर लेटर सेंड किया जाएगा, जो कि आपको क्लियरली बता दिया गया है। और नेक्स्ट के लिए देख लेते हैं तो नेक्स्ट है एससी कैटेगरी, राइट। तो एससी कैटेगरी के अंदर आपका हाईएस्ट मार्क्स गया है 69 और 69 से नीचे मार्क्स वाले भी स्टूडेंट इस कंफर्म मेरिट लिस्ट में शामिल है, जिनका मार्क्स है 69, 68, 67, 64, 63, 62, 62, 62, राइट। इतने सारे स्टूडेंट एससी के अंदर कंफर्म मेरिट लिस्ट में है। तो इसका लोएस्ट मार्क्स गया है 62, मीन्स इसका कट ऑफ गया है 62 एससी कैटेगरी के अंदर और हाईएस्ट मार्क्स 69, मीन्स 62 से प्लस मार्क्स वाले सभी स्टूडेंट एससी कैटेगरी के अंदर इस कंफर्म मेरिट लिस्ट में है, जिनका रैंक यहाँ पर दिया गया है, ओके। और इसमें भी आपको नोट में बताया गया है कि टाई अप कंडीशन होगा तो इस, इस कंडीशन को देखते हुए टाई अप केस को रिजॉल्व किया जाएगा और जो भी स्टूडेंट सिलेक्ट होंगे इस मेरिट लिस्ट में देन उनको ऑफर लेटर ईमेल के थ्रू सेंड किया जाएगा, ओके। और नेक्स्ट देख लेते हैं एसटी कैटेगरी के लिए। तो एसटी कैटेगरी में टोटल 3 स्टूडेंट्स ही है जो कि कंफर्म मेरिट लिस्ट में है, जिनका हाईएस्ट मार्क्स है 62 और लोएस्ट मार्क्स है 60। और ये 3 स्टूडेंट है जिनका कंफर्म मेरिट लिस्ट में नाम है, जिनका रैंक यहाँ पर दिया गया है 1, 2 और 3 रैंक, राइट। और यहाँ पे भी नोट में आपको बताया गया है कि अगर आपका टाई अप होता है देन टाई अप को रिजॉल्व किया जाएगा इस, इस कंडीशन को देखते हुए।
और जो स्टूडेंट इस कंफर्म मेरिट लिस्ट में सिलेक्ट होते हैं देन उनको ऑफर लेटर उनको अपने ईमेल पे चेक करना होगा, क्योंकि ईमेल के थ्रू आपको ऑफर लेटर सेंड किया जाएगा। फाइन। और देख लेते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के लिए, तो जनरल ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए आपको यहाँ पे बताया गया है। तो इसके अंदर आपका हाईएस्ट मार्क्स 69 गया है। और देखिए तो टोटल 6 स्टूडेंट है जो कि कंफर्म मेरिट लिस्ट में है, जिनका लोएस्ट मार्क्स है 63, मीन्स 63 इसका कट ऑफ गया है। 63 से प्लस मार्क्स वाले सभी स्टूडेंट जनरल ई डब्ल्यू एस के अंदर कंफर्म मेरिट लिस्ट में है, जिनका नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं और रैंक यहाँ पे आपको बताया गया है। ओके, और यहाँ पर आपको नोट में बताया गया है कि अगर आपका टाई अप होता है देन किस कंडीशन को देखते हुए आपके टाई अप केस को रिजॉल्व किया जाएगा। और अगर आप सिलेक्ट होते हो इस मेरिट लिस्ट से देन आपको ऑफर लेटर आपके ईमेल के थ्रू आपको सेंड किया जाएगा। फाइन। और नेक्स्ट कैटेगरी जो कि है पीएच कैटेगरी, राइट। तो पीएच कैटेगरी के अंदर 4 स्टूडेंट है जो कंफर्म मेरिट लिस्ट में है, जिनका मार्क्स है 60, 59, 56 और 56, राइट। तो इसका कट ऑफ गया है 56 और 56 से प्लस मार्क्स वाले सभी स्टूडेंट इस कंफर्म मेरिट लिस्ट में शामिल है और इनको यहाँ पे रैंक इनका बताया गया है। फाइन। और पीएच कैटेगरी के लिए यहाँ पे नोट भी दिया गया है कि अगर आपका टाई अप होता है देन टाई अप को रिजॉल्व किया जाएगा इस कंडीशन को देखते हुए, जो कि कंडीशन आपको यहाँ पे बताया गया है। फाइन। और ऑफर लेटर आपको सेंड किया जाएगा आपके ईमेल के थ्रू अगर आप इस मेरिट लिस्ट में सिलेक्टेड होंगे देन. ओके। और इस मेरिट लिस्ट में कहीं पे भी ओबीसी कैटेगरी के लिए कहीं पे भी मेरिट लिस्ट दिया ही नहीं गया है। हम लोगों ने पूरा डिस्कस कर लिया बट हम लोगों ने ओबीसी का नहीं देखा क्योंकि यहाँ पे ओबीसी का डिस्कस ही नहीं किया गया है। फाइन। और पुणे रीजनल सेंटर की तरफ से एक और पीडीएफ जारी किया गया है जिसमें आपको सीट मैट्रिक्स करके आपको बताया गया है, जहाँ पे लिखा गया है statement showing vacancy position after sending the offer letter BEd counselling, right. तो total number of seat allotted to RC Pune is, कितना सीट अलॉट किया गया है तो 50 सीट है और, और प्लस 5 ऐड किया गया है ई डब्ल्यू एस के लिए, तो टोटल आपका 55 हो जाता है। ओके। और यहाँ पे आपको कटअप बताया गया है और आपको यहाँ पर टोटल अलॉटेड सीट बताया गया है। तो पी एच के लिए 5% रखा गया है, मीन्स टोटल अलॉटेड सीट जो है वो 3 होगा। और offer letter begin send 3 और vacant after sending the offer letter 0। Fine. और डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए आपको यहाँ पे रखा गया है 5%, के एम के लिए यहाँ पे सभी के लिए आपको यहाँ पे बताया गया है। तो ओबीसी एनसीएल के लिए तो 27% यहाँ पर दिया गया है सीट, बट मेरिट लिस्ट में कहीं पे भी ओबीसी के लिए कहीं पे भी मेरिट लिस्ट नहीं निकाला गया है। हम लोगों ने तो पूरा देख लिया बट मुझे यहाँ पे नहीं मिला ओबीसी के लिए, तो हो सकता है कि मे बी अलग से फिर से निकाला जाए। बट यहाँ पे सीट कितना अलॉट किया गया है ओबीसी एनसीएल के लिए, तो वो आपको बताया गया है कि 27% मीन्स टोटल सीट जो अलॉटेड है वो 40 सीट है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। टोटल 50 सीट है और ऑफर लेटर बिगिन सेंड 31 को और vacant after sending the offer letter 19 students को।
और टोटल 55 हो जाता है क्योंकि ई डब्ल्यू एस के 5 ऐड किया जाता है दिन, राइट। तो ये है आपका सीट मैट्रिक्स, जिसमें किस कैटेगरी के लिए कितना सीट अलॉट किया गया है वो आपको क्लियरली बताया गया है, फाइन। तो अगर O B C N C L के स्टूडेंट्स होंगे देन वो अपना ईमेल चेक करें या फिर नेक्स्ट मेरिट लिस्ट अपडेट किया जाएगा O B C N C L के लिए, क्योंकि अभी जो मेरिट लिस्ट अपडेट किया गया है उसमें O B C N C L के लिए नहीं किया गया है। तो आप लोग वेट कीजिए और अपना कंटिन्यू ईमेल चेक करते रहिएगा, किसी तरीके की इशू आएगी देन आप comment जरूर कर लीजिएगा। तो ये रहा बीएड का मेरिट लिस्ट Pune RC के लिए, और भी बहुत सारे आरसी पे बीएड का मेरिट लिस्ट अपडेट ऑलरेडी किया जा चुका है, जिसके ऊपर मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है देन लिंक सभी का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी और हमारे Telegram चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, सेंड मैंने कर दिया था जो भी मैंने डिस्कस किया था, ओके। और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगा। पुणे रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स इस लिस्ट में आप अपना नाम जरूर चेक कर ले, फाइन। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए and don't forget to subscribe this channel, okay. तो thank you, take care and bye bye.